हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं लॉंग हाई लो कुर्ती और इसे बनाने के लिए मैंने 2.5 मीटर कपड़ा लिया है ब्लेक कलर का और इस रेड कलर के कपड़े से हम इसे में डिजैन बनाएंगे और सबसे पहले हमें कपड़े को एक वार फ 5.5 मीटर इसे हमने फोल्ड कर लिया है और यह हमारी इसकी लेंद है यहां से 51 इंच हमें 15 इंच की कुर्ती सिल्की तयार करनी है तो इसमें हमने 1 इंच एड किया है और फिर से हमने कपड़े को फोल्ड किया है हमने कपड़े को डवल फोल्ड किया है यह हमारी बंद साइड है बंद साइड की तरब से हमें सोल्डर लेना है जैसे कि सोल्डर 14 है तो उसका आधा 7 इंच सोल्डर लिया है और आलम होल्स की लेंद भी हमें 7 इंच ही लेनी है ऐसे जैसे कि ब्रश्ट 40 है 40 है तो उसका फूर्थ 10 इंच हमें ब्रश्ट लेनी है यहां से ऐसे 10 इंच पे हमें ग्रश्ट लेनी है इसके बाद 1,5 इंच हमने एड किया है 1.5 इंच हमने इसमें एड किया है मार्जन के लिए इसके बाद जो हम भेष्ट पे निसाल लगाएंगे उपर 4 महल से नीचे की तरफ 8 इंच पे लगाएंगे जैसे कि बेष्ट हमारी है 32 तो उसका भी फूर्थ लेना है 8 इंच पे एक मार्थ किया है और 1,5 इंच हमने इसमें भी एड किया है इसे हम उपर से ऐसे मिला देंगे जो हमने 1,5 इंच लेना है या फिर आप आर्म हल से नीचे की तरफ 13 इंच पे भी लगा सकती है और इसके बाद यह जो हम नाप लगाएंगे जैसे कि हमने चोडाई यहां से 10 इंच लिए तो यहां पे भी हम 10 इंच ही लेते हैं और आप चाहें तो हिप्स के अकॉर्डिंग भी आप यह निसल लगा सकती है इसके बाद हमें एक इंच एड करना है इसमें क्योंकि सैड में हमें यह बंद करना है तो हमने एक इंच ही एड किया है यदि फोल्ड करते तो डेर इंच एड करते इसके बाद यहां से हम इसे लाश्ट तक तिर्चा करेंगे ऐसे हमें यहां से लाश्ट गोलाई रहेगे ब हम यहां से गोलाई चार एंच सेएंच लाल diver corner इसके बाद हमा सिन्छ की कटिंग करनी है आर्म होल्स की कटिंग करने के लिए हमें एक निसान ऊपर से नीचे की तरफ साड़ी 3 इंच भी लगाना है 3.5 इंच पर और यहां से 1.5 इंच भी लगाना है एक निसान ऐसे और इसकी हमें गोलाई करनी है इसके बाद front के armholes की cutting के लिए एक निसान हम अंदर की तरफ करेंगे half inch और यहां से भी हमें half inch ही लेना है और ऐसे हमें इसकी गोलाई करनी है यह हमारे front के armholes की cutting है इसके बाद हमें गले की cutting करनी है जैसे कि गला हमारा 5 inch है तो उसका आदा 2.5 inch लेना है और length हम 7 inch ले रहे हैं आप चाहें जितना भी length ले सकती है और इसके बाद नीचे से भी 2.5 inch ही लेनी है और उपर से भी 2.5 inch ही लेनी है और इसके बाद back गले की cutting के लिए हमें एक निशान 3 inch लगाना है और ऐसे हमें इसकी एक इंच पर गोलाई करनी है यह हमारा back गला है और इसके बाद जो हमारा front गला है यहां से जो हमने निशान लगाया है तीन इंच पर इसे हमें ऐसे नीचे की तरब कर देंगे यह हमारा front का गला रहेगा तीन इंच तक हमारा सीधा कटेगा इसके बाद हम इसे V-save में काटेंगे और इसके बाद यहां से हमें half इंच डाउन करना है गले से मुड़े की तरफ अब हमें इसकी cutting करनी है पहले हम back armholes की cutting करेंगे इसके बाद हमें इसे side से cut करना है अब हमें इसकी गोलाई करनी है यहां से और इसके बाद armholes, sorry, उपर से हमें यह shoulder काटने है और back गला इसके बाद हमें back परदे को निकाल देना है, अलग करना है और front परदे के गले की cutting करनी है हमें और इसके बाद front armholes की भी cutting करनी है और इसके बाद हमें एक निसान लगाना है जैसे कि हाई कुर्टी की cutting हो गई है और जो front है उसे हम low रखेंगे तो हमें एक निसान 36 inch पे लगाना है जो हमाई normal कुर्टी की length होती है और हमें ऐसे गोलाई करनी है, ध्यान रखें साइड से हमें एक इंच के करीब कपड़ा छोड़ना है यहां से, बिल्कुल तरचा नहीं करना ऐसे हमें इसकी गोलाई करनी है अब हमें इसकी cutting करनी है, यह हमारी low रहेगी front से यदि और आप चाहें तो नीचे से आप 14 इंच लेकर गोलाई कर सकती है और ऐसे हम दोनों तरफ निसान लगाते हैं, कपड़े को फोल करके हाथों से प्रेस करते हैं और ऐसे दोनों तरफ निसान लग जाते हैं यह हमारी कुर्दी की cutting हो गई है, बाजू की cutting करनी है सबसे पहले हमने कपड़े को एक बार फोल किया है और इसके बाद हमें कपड़े को एक बार फिल से फोल करना है हमने कपड़े को double fold किया है इसके बाद सबसे पहले हम बाजू की चौड़ाई लेनी है बाजु की चोड़ाई हम 9 इंच ले रहे हैं 9 इंच और इसके बाद जैसे कि हमें बाजु 17 इंच की सिल्के तयार करनी है तो उसके लिए हम 18 इंच बाजु की ले रहे हैं 18 इंच और मोहरी हम 5 इंच ले रहे हैं जैसे कि मोरी हमारी 10 है तो उसका हाफ 5 इंच ली है 1.5 इंच हमने मारजन के लिए एक्षा कपड़ा लिया है इसके बाद हमें उपर से एक निसान 3 इंच पे लगाना है और यहां से हमें साड़े 3 इंच लेना है बड़ी बाजू में हम यहां से साड़े 3 इंच लेते हैं और इधर हम इसे ऐसे तिर्चा कर देंगे मोरी की तरफ और इसके बाद फ्रेंट के आर्म हल्स की कटिंग के लिए हमें जो यह तिर्चा आता है इसका हाफ पे कट लगाते हैं और अंदर की तरफ हाफ इंच करते हैं और ऐसे हमें इसकी गोलाई करनी है अब हम बाजू की कटिंग करेंगे जो मैं आपको यह तरीका बता रहे हैं बहुत ही सिंपल है यदि आपको फिर भी समझने में कोई भी प्रेशानी हो तो आप कमेंट करके जरूर बताएं इसके बाद हमें दो पड़ते उपर से अलग करने हैं और इनकी कटिंग करनी है यह हमारी बाजू की कटिंग हो गई है इस तरीके से हमने यह जो कुर्ती है इसकी कटिंग कर ली है अब मैं आपको इसकी सिर्टिचिंग करने का तरीका बता रही हूँ सबसे पहले हमें गला बनाना है और गला बनाने के लिए मैंने बुक्रम ली है और बुक्रम की चोड़ाई मैंने 3.5 इंच ली है गले की चोड़ाई 2.5 इंच थी एक इंच मैंने इसमें एक्षा लिया है और कपड़े को मैंने साइड से हाफ इंच एक्षा लिया है और सेंटर पे मैंने एक स्लाई लगाई है और सेंटर पे कट्वी लगाई है ऐसे हमें इसे रखना है और इसके बाद हमें इसके उपर गले को रखना है और यह जो हमारी लाइन है स्लाई लगाई है सेंटर पर यह हमारे सेंटर पर आएगी गले में ऐसे हम निसान लगाएंगे और इसी तरीके से हमें इसमें निसान लगाने हैं और तब हमें इसके उपर सिलाई लगाने है निसाल लगाने से फिनिसिंग बहुत अच्छे से आती है ऐसे अब हमें इसके उपर सिलाई लगाने है सिलाई हमारी एक ही सीद में आनी चाहिए कम जादा नहीं होनी चाहिए इससे finishing बहुत अच्छे से आती है दि कम ज़ादा होगी तो finishing नहीं आएगी ऐसे हमें पूरे पर सिलाई लगा ली है और extra कपड़े को हमें cut करना है और ये ऐसे हमें cut लगाने है ताकि हमारा गला है वो अच्छे से fold हो सके और हमें एक इंच बुक्रम को रखना है और ऐसे ही चार तरफ से हमें एक एक इंच ही रखनी है और अब extra बुक्रम को हमें cut करना है कपड़े को हमें बुक्रम से half inch extra रखना है और cutting करनी है और इसके बाद हम इसे सीधी तरफ फोल्ड करेंगे गले को हमने उल्टी तरफ रखा था और सिलाई लगाई थी अब हम इसे ऐसे सीधी तरफ फोल्ड करेंगे जब नॉर्मल गला बनाते हैं तो हम उसे सीधी तरफ रख के बनाते हैं ताकि उल्टी तरफ हम उसे फोल्ड कर सके और इस तरीके से हमें फोल्ड करना है पहले हम किनारी पर सिलाई लगाएंगे ऐसे हमें पूरी किनारी पर सिलाई लगानी है पहले और इसके बाद हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है और सिलाई लगानी है इसी तरीके से हमें इस पूरे गले को ही फोल्ड करना है और सिलाई लगानी है और यहाँ पे भी आप ध्यान रखें सिलाई हमारी एक ही सीद में आयानी चाहिए तब यह फिनिसिंग बहुत अच्छे से आएगी और इस तरीके से हमें ऐसे ही पूरे गले में ही सलाई लगा लेनी है और जो हमारे फ्रंट गला है ये बन गया है इसके बाद हमें बैक गले को बनाना है हमने एक कपड़ा लिया है और इसके उपर हमें गले को रखना है अब ध्यान रखें अब हमें गले को ऐसे उल्टी साइड से रखना है और निसान लगाने है हमने अब के गले को उल्टा रखा है और निसान लगाए है और सिलाई लगा लिए और इसके बाद एक इंच कपड़ा लेकर हमने एक्षा कपड़े को कट कर लिया है और छोटे छोटे हमें इसमें कट लगाने है और इसके बाद हमें इसे ऐसे एक वार हाफ इंच पे फोल करना है फिर से हाफ इंच पे और ऐसे हमें पूरे में ही सलाई लगा लेनी है यह हमारा बैक गला है यह यहां पे हम एक पट्टी लगाएंगे रेड कलर की चाहें तो आप इसमें लेश भी लगा सकती हैं और जो हम ये रेड कलर की पट्टी लगा रहे हैं इसकी चोड़ाई हमने 5 इंच ली है और हम ये फोल्ड करके लगानी है हमें इसे ऐसे डवल लगाना है ऐसे फोल्ड करके ल है जैसे हमने कटिंग किती इसाटिक रहो है और इसकी लेनी है हमें कि इंची टेप को रखके हमें लेंद लेनी है, पहले हम सेंटर पर एक कट कर लेंगे, ऐसे हमें सेंटर पर एक कट करना है, अब हम इसकी लेंद लेंगे जितनी भी आती है, सेंटर से हमें इस तरीके से इसकी लेंद लेनी है, इसकी लेंद 22 इंच है, और इसके बाद जो हमने रेड कलर की पट्टी ली है, उसे हमने फोल्ड किया है, क्योंकि हम ये फोल्ड करके ही लगाएंगे, और ऐसे हमें जितनी भी है इसे ऐसे फोल्ड करना है, और फोल्ड करके हमें इस पट्टी की जो चोड़ाई है, वो 23 इंच लेनी है, और इसके बाद बंद साइड से हमने कपटी को फोल्ड किया है बंद साइड ते 22 इंच पे एक निसाल लगाएंगे ऐसे ये निसान हम खुली साइड की तरफ लगाएंगे और सौरी ये बंद साइड की तरफ निसान लगा रहे हैं पर साइड से कपड़ा खुला हुआ है और ऐसे हम तिर्शा कर देंगे और एक सिलाई लगानी है ऐसे हमने एक तिर्शी सिलाई लगाई है अब हमें इसे ऐसे रखना है रखने के वाद यह हमें इसे ऐसे सिलना है ऐसे यह हमारा सेंटर पे आएगा जहांपे हमने इस लाई लगाई है और ऐसे रखके हम इसे सिलेंगे इसे finishing बहुत अच्छे से आती है जो मैंने सेंटर में सिलाई लगाई है यदि हम सिलाई नहीं लगाते तो काफी जोलाता तो इसलिए मैंने पहले सिलाई लगा ले है और इसके बाद हम इसे ऐसे सीधी तरफ ही सिलाई लगाएंगे और सेंटर से सुरू करेंगे और यह हम ऐसे रखके हमें सेंटर से ही सुरू बाद करनी है जो हमारी यह परदा है इसे हमने कुर्टी का इसे हमने सीधा रखा और सौरी उल्टा रखा है ऐसे और हम इसे सीरी तरफ फोल्ड करेंगे हमें सेंटर से सुरुवाद की थी और लाश्ट तक हमें ऐसे ही सिलाई लगानी है देखिए ये साइड में मैंने सिलाई लगा ली है एक साइड में और इसके बाद दूसी साइड में भी सेम हमें ऐसे ही सिलाई लगानी है सेंटर से हमने इसलिए रखा था कि कपड़ा कई वार कम जादा हो जाए तो हमारा जो सेंटर है वो सेंटर पे ये कौना आना चाहिए इस तरीके से मैंने पूरे में ही सिलाई लगा ली है और इसके बाद हम इसे सीरी तरफ फोल्ड करेंगे ऐसे ऐसे हमें इसे सीरी तरफ फोल्ड करना है और सबसे पहले हमें एक किनारी पे सिलाई लगानी है बाद में उपर की तरफ बाद में लगाएंगे पहले हमें एक किनारी पे सिलाई लगानी है ताकि फिनेशिंग अच्छे से आ सके ऐसे यहाँ पर और बाद में हम उपर की तरफ सलाई लगाएंगे ऐसे हमें रखना है और ऐसे किनारी पर सलाई लगानी है लाश्ट तक हमें ऐसे ही सलाई लगानी है और जो हमारा यह कौना है इसे कट करना है और ऐसे सलाई लगानी है पूरे पर ही यह हमने सलाई लगा ली है और अब हम दूसी साइड में सलाई लगाएंगे इसे हमें ऐसे ही सिंपल रखना है और सलाई लगानी है इसलिए हमने कपड़े को फोल्ड करके लगाए था यहाँ पर हमें फोल्ड नहीं करना उपर की साइड में और ऐसे स्लाई लगानी है और यह जो हमारा कौना है इस पर ऐसे थोड़ी सी फुल्ड करेंगे ताकि गोल आई आ सके और ऐसे हमें पूरे पर ही स्लाई लगानी है ऐसे हमने इस पर पूरे पर स्लाई लगाई है फिनिशिंग बहुत अच्छे से आई है और हमने फ्रंट की पर प्रदे को तयार करना है और यहाँ पर भी हम यह पती लगाएंगे और यह इसी Technology तरफ यहाँ पर पती लगाने का तरीका एसे रखेंगे से पती को पर निसान लगा है और नीचे की साइड हमारी खुली हुई है उपर से ये फोल्ड है तो पहले जो हम सुरुवाद करते हैं तो उपर से करेंगे जब भी हम चोड़ी लैस या पट्टी लगाते हैं तो उसकी सुरुवाद हमें उपर से करनी होती है क्योंकि कि नीचे चोड़ाई काफी होती है उपर जाके कम हो जाती है यदि हम नीचे से लगाएंगे कोई लैस या पट्टी इस तरीके से तो उपर काफी जोलाएगा इसलिए हमें सुरुवात उपर से करनी है पूरे पर सलाई लगा ली है इसके बाद हम इसे नीचे से फोल्ड एसे 1.5 इंच पे हमें इसे ऐसे फोल्ड करना है और उपर से इसे भी 1.5 इंच पे फोल्ड करना है और ऐसे रख के सलाई लगानी है यदि आप इस तरीके से ना लगा पाएं तो आप 2 इंच कपडा कम लें और बडमा पत्ती लगा दें जैसे कि जो भी आप डिजान बनाना च चाती हैं तो बढ़मा पट्टी लगा देया और इसी तरीके से हमें फोल्ड करना है ध्यान रखें नीचे का जो कपड़ा है उसमें जोल आता है तो उहां पर आप ऐसे छोटी सी चुन्नट भर दें और ऐसे सिलाई लगाएं इस तरीके से सिलाई लगाने से फिनिशिंग तो आप बढ़मा पट्टी की तरह नीचे लगा सकती है कोई भी कपड़ा डिजाइन करके और ऐसे आप पूरे पर ही सलाई लगा लें देखिए मैंने पूरे पर सलाई लगा ली है और इस तरीके से मैंने छोटी छोटी चुन्नटे भरी है जहां पे भी जोलाया था और ऐस पर देखो हमें इसके उपर उल्टा रखना है और हमें सोल्डर पे सलाई लगाने है और इसके बाद दूसरे सोल्डर पे भी हमें सलाई लगाने है हमने उपर सलाई लगा ली है और इसके बाद हमें साइड से सलाई लगानी है और ये साइड से सलाई हम अपने मेजरमेंट के अनुसाल लगाते हैं ऐसे रखके हमें पूरे को ही सिलना है इसमें हमें पार्ट खुले नहीं करने हमें लाश्ट तक ऐसे ही सलाई लगानी है इस और सलाई लगा लिए है और इसी तरीके से हमें दूसी साइड को भी सिलना है एक साइड में हमने पूरे पर सलाई लगा लिए है इसी तरीके से आप दूसी साइड में भी सिलाई लगा ले हमने दौनों साइडों को सिल दिया है और अब हम आपको बाजू लगाना बताएंगे सबसे पहले हमें बाजू को तयार करना है उसके लिए हमने रेड कलर की एक पट्टी ली है जिसकी चोड़ाई हमने टूप इंच ली है और ऐसे हमें पट्टी को ऐसे रखना है जो हमारी बाजू है उसे हमें सीधा सौरी उल्टा रखना है और इस पट्टी को भी हमें उपर से उल्टी साइड से रखना है और सिलाई लगानी है और इसके बाद इस पट्टी को हम सीरी तरफ फोल्ड करेंगे राइट साइड में ऐसे हमें फोल्ड करना है और किनारी पे सिलाई लगानी है और इसके बाद हमें दूसी साइड में सलाई लगानी है ऐसे हाफ इंच हमेंसे ऐसे फोल्ड करना है अब हमें इस पर सलाई लगानी है अब इसके बाद हमें बाजु को फोल्ड करना है मोहरी पर निशान लगाना है जैसे कि मोहरी हमारी 10 है तो उसका हाफ 5 इंच पे हमें एक निसाल लगाना है और उपर से जो हम दूसरा निसाल लगाएंगे वो हम आर्म हॉल्स की लेंथ लेने के बाद ही लगाएंगे ऐसे हमें ऐसे इंची टेप को रखना है यहाँ पे और जो आर्म हॉल्स है थोड़ा खीच के हम निसाल लगाएंगे जैसे कि हमारे 8.5 इंच है तो यहाँ पे हम इंची टेप को ऐसे ही रखेंगे यहाँ पे हमें नहीं खीचना 8.5 इंच पे और नीचे की तरफ हमें इस लाइन को मिलाना है और सिलाई लगानी है इसके बाद बाजू को हमने सीधा किया है और जो हमारी कुर्टी है उसे हमें उल्टा करना है और यह देख लेना है कि जो फ्रंट के आर्म हॉल्स की कटिंग है वो फ्रन्ट के बाजू की जो कटिंग होती है उसी पर आनी चाहिए इस तरीके से हमें बाजू को रखना है और रखने के बाद ऐसे सिलाई मिलानी है बाजू की और कुर्ती की और पूरे में ही राउंड ली हमें अभी इस्लाई लगानी है ऐसे मिलाके अब हमें सिलाई लगानी है इसी तरीके से हमें पूरे में ही सिलाई लगानी है देखें एक बाजू मैंने लगा ली है इसी तरीके से आप दूसरी बाजू को लगा ले फिनिशिंग बहुत अच्छे से आई है और इस तरीके से मैंने हाई लो कुर्ती को सिलके तैयार कर लिया है यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें कमेंट करें सेयर करें थैंक्यू